नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। अगर आप अपने शरीर को निरोगी बनाना चाहते हैं और आयुर्वेद के अनुसार अपने शरीर को वो वरदान, वो अमृत देना चाहते हैं जो कि आपको बहुत पुराने समय से प्रकृति ने दिया हुआ है, तो उसके लिए आज हम आपके साथ एक बहुत ही बढ़िया औषधि शेयर कर रहे हैं, जिसे बनाने का तरीका थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन ये आपको बहुत फ़ायदे करती है। ये इसका पारंपरिक तरीका नहीं है, इसे पारंपरिक तरीके से किसी और तरीके से बनाया जाता है, वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। ये जो तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इससे आप आसानी से इसे बना सकते हैं। आज हम बनाएंगे एक ऐसा chyawanprash जो कि आपके शरीर को निरोगी बनाएगा, बहुत सारी बीमारियों से आपको बिल्कुल ठीक करेगा और आपकी इम्यूनिटी को कई गुना ज़्यादा बढ़ा देगा। लेकिन मार्केट में भी वैसे तो chyawanprash मिलता है, इसमें और उसमें क्या अंतर है? इसमें और उसमें बहुत बड़ा अंतर है। आप वीडियो में देखेंगे तो जानेंगे कि इसमें जो चीज़ें इस्तेमाल होंगी वो बिल्कुल अलग है, इसकी जो प्योरिटी होगी वो बिल्कुल अलग है और इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं जो कि आपके और भी कई सारे रोगों को ठीक करती हैं। वीडियो वाकई लंबा ज़रूर हो सकता है, लेकिन एक एक चीज़ आपको बहुत अच्छे से बताई जाएगी और समझाई जाएगी, जिससे कि आप इसे प्रॉपर तरीके से ले सकें। किन लोगों को लेना है, किन को नहीं लेना है, किस समय पर लेना है, किस चीज़ के साथ लेना है, कितनी मात्रा में लेना है, सारी बातें वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए आज हम इस आयुर्वेदिक तरीके से बहुत ही बढ़िया chyawanprash को बनाना शुरू करते हैं। chyawanprash को बनाने के लिए जो मेन इंग्रेडिएंट हमेशा इस्तेमाल होता है वो है आंवला। इस समय पर भरपूर मात्रा में आपको मार्केट में मिलता है, लेकिन कैसे आंवले का इस्तेमाल करना है आपने वो भी आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। जब आंवला कच्चा आता है, एकदम हरा होता है, उससे आपने chyawanprash या फिर मुरब्बा वगैरह नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि उसमें काफ़ी अधिक मात्रा में कसैलापन होता है, तो आपको मीठा ज़्यादा डालना पड़ता है और इसी के साथ साथ उसके फ़ायदे भी थोड़े से कम होते हैं। उसको तो अगर आप कच्चा सुबह खाली पेट खाते हैं तो आपको वो बहुत निरोगी बनाता है। अगर आप आंवले के सीजन में ये दो तीन महीने कच्चा आंवला सुबह एक आंवला खा लेते हैं तो आपका शरीर इतना मजबूत हो जाता है कि पूरे साल के लिए आपको बीमारियों से लड़ने के लिए आपका शरीर तैयार हो जाता है। आंवले के बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर आपको चाहिए तो उसके लिए एक अलग से डिटेल वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट कीजिएगा ज़रूर। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आंवले के बारे में। तो आंवला मैंने यहाँ पर दो किलो लिए हैं, अच्छे से धुलकर साफ़ कर लिए हैं बिल्कुल बढ़िया तरीके से, और ये मीडियम साइज़ के आंवले लिए हैं मैंने। अगर आपको बड़े साइज़ का मिलता है तो आप बड़ा भी ले सकते हैं। ये जो विधि है जिससे मैं आपको बता रही हूँ ये आंवले बनाना, ये पारंपरिक विधि तो नहीं है, लेकिन ये बिल्कुल उसी की तरह मैंने कोशिश की है। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कुकर। अगर आपके पास मिट्टी की हांडी है तो प्लीज़ मिट्टी की हांडी में ही इनको बॉईल कीजिएगा। अगर आपके पास स्टीमर है तो प्लीज़ स्टीमर में बॉईल कीजिएगा, ताकि इनको जो पोषक तत्व हैं वो बिल्कुल भी ख़त्म ना हो। मैं भी कोशिश करूँगी कि इनके पोषक तत्व बरकरार रहें। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर सिर्फ एक गिलास भर के पानी डाला है, यानी कि एक कप पानी डाला है, इससे ज़्यादा पानी मैंने नहीं डाला है। मेरे पास हांडी नहीं है, स्टीमर नहीं है, तो मैं कुकर का इस्तेमाल ज़रूर कर रही हूँ, लेकिन इसमें कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं जाएगी।
तो यहाँ पर मैंने एक कप इसमें पानी डाल दिया है और अब इसे ढक्कन लगाकर मीडियम फ्लेम पर एक सीटी आने तक पका लेंगे। आंवले को मैंने पकने के लिए रख दिया है और अब यहाँ पर मैंने लिए हैं 300 ग्राम खजूर। यहाँ पर आपने वो जो सिरके वाले खजूर आते हैं जो कि गीले गीले से होते हैं थोड़े से, उनका इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि उनमें काफ़ी अधिक मात्रा में ऑलरेडी चीनी मिलाई गई होती है। ये सूखा खजूर जो होता है, सूखा से मेरा मतलब ऐसा नहीं है कि जो छुआरा होता है वो वाला, नॉर्मली जो ऐसे आपको खजूर मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। तो ये तीन सौ ग्राम मैंने लिए हैं, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। ये जो मैं आज बना रही हूँ chyawanprash, ये अगर आपका जो आपको अगर शुगर की समस्या है यानी कि डायबिटीज़ है तो वो लोग भी ले सकते हैं, लेकिन कम मात्रा में, कितनी मात्रा में कैसे लेना है वो भी मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी। तो ये 300 ग्राम जो खजूर मैंने लिए, इनको आप सादे पानी में डालकर एक बार हल्के हाथ से रगड़कर धुल ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि जब मार्केट में हमें ये खजूर मिलता है तो इस पर काफ़ी सारे प्रिजर्वेटिव्स होते हैं इसको लंबे समय तक फ्रेश बनाए रखने के लिए। तो किसी भी ड्राई फ्रूट्स को आप अगर धुलकर इस्तेमाल करते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहता है। तो एक बार बस पानी निकाल लीजिए इनका इस तरीके से। देखिए पानी काफ़ी गंदा हो गया है और अब इस पानी को निकाल कर अलग कर दीजिए। तो ये देखिए पानी को मैंने निकाल दिया है। अब आपने क्या करना है, इसके डंठल को और बीज को आपने अलग कर देना है, यानी कि इसे दो हिस्सों में तोड़ लेना है। ऐसा करने से आपको एक फ़ायदा और मिलेगा कि अगर किसी में कोई कीड़ा तो नहीं है ये भी आपको पता चल जाएगा। तो ये देखिए मैंने सारे बीज निकाल लिए हैं। अब आपने इनमें डालना है गर्म पानी। पानी उतना ही डालना है जितने में ये अच्छे से डूब जाएं और ये फूल जाएं। तो मैं यहाँ पर पानी डाल देती हूँ। इसी के साथ मैं डाल रही हूँ यहाँ पर थोड़ी सी किशमिश, क्योंकि इसमें काफ़ी अधिक मात्रा में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो कि आपकी खून की कमी को दूर करते हैं। तो मैं किशमिश ऐड कर रही हूँ। अगर आपको टेस्ट नहीं अच्छा लगता है या नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो मैं एक मुट्ठी भर के किशमिश भी इसी के साथ अच्छे से धुल कर इसमें ही भिगो कर रख दूँगी खजूर के साथ ही। आंवले को मैंने उबाल लिया है और जैसे ही इसका स्टीम निकल जाता है उसके बाद मैं चेक कर रही हूँ तो आंवले बढ़िया तरीके से उबल गए हैं। मुझे अच्छे पके हुए आंवले चाहिए थे तो इसलिए मैंने मीडियम फ्लेम पर एक सीटी लगाई है। अगर आपको जो है इसे मिक्सी में पीसना है तो आप क्या करें, इसको जो है सिर्फ आ, मतलब हाई फ्लेम पर एक सीटी लगाएं तो भी ये आसानी से पिस जाते हैं। लेकिन मुझे इसे मिक्सी में नहीं पीसना है तो इसीलिए मैंने इनको थोड़ा ज़्यादा गलाया है। अब इनको निकाल लेंगे बाहर हम। आंवले मैंने बाहर निकाल लिए हैं, आप देख सकते हैं बहुत कम मात्रा में हमारा पानी यहाँ पर निकला है आंवलों का। इसे फेंकना नहीं है, आप चाहे इसे बाल धुल सकते हैं या इसे नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाए उसके बाद आप फ्रिज में रखकर इसमें थोड़ा सा गर्म पानी मिलाने के बाद अगले दिन के लिए और इसमें थोड़ा सा नींबू का रस मिलाकर इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं क्या करूँगी, मैं यहाँ पर इसको ऐसे ही यूज़ कर लूँगी। मतलब कहने का ये है कि जब मैं आंवले को भूनूंगी उसी समय पर मैं थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डाल दूँगी आंवले के अंदर ही, ताकि क्या होगा कि इसके पूरे पोषक तत्व हमारे इसी में वापस चले जाएंगे, कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं होगी।
आंवले के बीज निकालने हैं, लेकिन पहले उसे हल्का सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम बीज निकालेंगे, तब तक हम मसाला पीस कर तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक मिक्सी का जार। इसमें हम डालेंगे लगभग मैंने 15 से 20 हरी इलायची ली हैं और 15-20 ही मैंने यहाँ पर लौंग लिए हैं। दोनों एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, स्ट्रेस लेवल को कम करते हैं और आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं और आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, डाइजेशन के लिए बहुत अच्छे हैं। जो भी चीज़ें मैं इस्तेमाल करूँगी उनके कुछ कुछ फ़ायदे मैं आपको ज़रूर बताऊँगी। तो यहाँ पर इनको डाल देंगे हम मिक्सी के जार में। अगली जो चीज़ हम इस्तेमाल करेंगे वो है यहाँ पर काली मिर्च। मैं साबुत डाल रही हूँ, आपके पास पाउडर है तो पाउडर डाल सकते हैं। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, कफ के रोगियों के लिए बहुत अच्छी है। तो एक बड़ा चम्मच भर के मैं यहाँ पर डाल रही हूँ काली मिर्च। एक चम्मच डालेंगे यहाँ पर बहेड़े का पाउडर, बहुत आसानी से घर पर बना सकते हैं, मैंने पहले कई सारी वीडियो में आपको बताया है। और ये जो है बहुत फ़ायदा करता है उनके लिए जिनको सांस की दिक्कत है, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, तो ज़रूर डालिएगा। एक बड़ा चम्मच डालेंगे अजवाइन, कफ के रोगियों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। जिन्हें हड्डियों में दर्द रहता है वो एक चौथाई चम्मच खूब कला भी इसमें ज़रूर ऐड करें। ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएँ इसके लिए एक चम्मच हम जीरा भी डालेंगे। दो छोटे टुकड़े या दो छोटी लकड़ियाँ डालेंगे हम दालचीनी की। लगभग सात से आठ पत्ते लिए हैं मैंने यहाँ पर, तेज़ पत्ता जो होता है वो लिया है, उनको तोड़कर डाल देंगे। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं हड्डियों के दर्द के लिए और साथ ही साथ आपकी स्किन के लिए और आपके बालों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। एक चम्मच डालेंगे ब्राह्मी पाउडर, बहुत आसानी से आपको मार्केट में मिल जाता है, किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पर मिल जाता है। जिन लोगों को याददाश्त कमज़ोर होने की दिक्कत है या अपना दिमाग तेज़ करना है वो लोग इसे ज़रूर डालें, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो एक चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ, एक छोटी चम्मच ही इस्तेमाल करना है आपने। ये सारी चीज़ें आपको इजीली डाइजेस्ट हों और आपको गर्मी ना करें, आपका पेट अच्छा रहे, टेस्ट अच्छा है, इसके लिए एक चौथाई चम्मच डाल रही हूँ मैं यहाँ पर काला नमक। इसमें इस्तेमाल करने वाली सारी चीज़ें काफ़ी गर्म होती हैं तो आपको इंडाइजेशन ना हो और साथ ही साथ आँखों की रोशनी भी बढ़े, इसके लिए दो बड़ा चम्मच मैं डाल रही हूँ यहाँ पर सौंफ। सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से पीस लेंगे और पीसने के बाद आप इसे छानें ज़रूर, क्योंकि क्या होता है कई बार कोई चीज़ नहीं पिसती है तो वो मुंह में आएगी तो आपको फिर खाने में टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। जो भी चीज़ें ऊपर बचती हैं यानी कि छलनी के ऊपर रह जाती हैं उन्हें वापस से दोबारा जार में डालकर अच्छे से पीस लें। मसालों को पीसकर मैंने एक साइड रख दिया है। अब जो आंवले ठंडे हो गए थे उसके बीज भी मैंने सारे निकाल दिए हैं। तो ये देखिए बीज मैंने अलग कर दिए हैं। इसी के साथ जो खजूर हमने भिगो कर रखे थे, खजूर और किशमिश, वो भी जो है अच्छे से फूल गए हैं बढ़िया तरीके से। अब दो तरीके हैं, आप चाहें तो इसे मिक्सी में पीस सकते हैं, लेकिन मैं इसे मिक्सी में नहीं पीसूंगी। मैं यहाँ पर क्या करूँगी कि मैं इन्हें चम्मच से ही ऐसे ही मैश कर लूँगी दोनों चीज़ों को। आप चाहें तो सिलबट्टे पर भी पीस सकते हैं, तो मैं सिलबट्टे पर पीस लूँगी कुछ को, कुछ को मैं हाथ से ही मैश करूँगी। तो ये देखिए मैंने अच्छे से मैश कर कर एक बर्तन में भर लिया है। आप देख सकते हैं ये प्रॉपर अच्छे से जो है नहीं पिसे हैं, हाथ से मैश नहीं हो पाते हैं उतने अच्छे से, लेकिन ये बाद में सब ठीक हो जाएगा जब हम इसे कढ़ाई में घोटेंगे। तो ये देखिए मैंने इन्हें मैश कर लिया है बढ़िया तरीके से। सिलबट्टे पर भी पीस सकते हैं आप, इन्हें मैश भी कर सकते हैं। अच्छे से उबाल लेते हैं तो आराम से मैश हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है।
इसी तरीके से मैंने यहाँ पर खजूर को भी चम्मच से ही मैश कर लिया है ताकि इनके पोषक तत्व बरकरार रहें। किशमिश नहीं पीसी है हाथ से चम्मच से तो कोई दिक्कत नहीं है, वो मुंह में भी आएगी तो चलेगा, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। लेकिन अगर आपको नहीं अच्छी लगती है तो आप सारी चीज़ों को मिक्सी में भी पीस सकते हैं। मैं नहीं चाहती थी कि इनके पोषक तत्व कम हो तो इसलिए मैंने चम्मच से मैश किया है। अब यहाँ पर मैंने ली है एक लोहे की कढ़ाई। मैंने लोहे की कढ़ाई ली है, आप चाहें तो नॉन स्टिक या स्टील भी ले सकते हैं, लेकिन लोहे की कढ़ाई लेने का ये फ़ायदा है कि आपको विटामिन सी के साथ साथ आयरन भी मिलेगा, भरपूर मात्रा में आयरन मिलेगा। अगर आप जो है आंवले को लोहे की कढ़ाई में पकाते हैं तो आपके शरीर में कभी भी आयरन की कमी नहीं होगी, इससे आपको आयरन के फ़ायदे भी मिलेंगे। कलर बेशक इसका काला आएगा लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसका टेस्ट बहुत अच्छा होगा, साथ ही साथ इसके गुण बढ़ जाएंगे। तो मैं इसे लोहे की कढ़ाई में ही पका रही हूँ। अब इसमें डालेंगे, कढ़ाई को गर्म कर लेंगे और इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच देसी गाय का देसी घी। तो देसी गाय का नहीं मिल पाता तो नॉर्मली जो गायें होती हैं उनका कोई किसी भी गाय का आप घी ले गए, घी गाय का ही लें इसमें ताकि आपको इसके ज़्यादा फ़ायदे मिलें। अगर नहीं मिल पाता है तो कोई बात नहीं, आप भैंस के घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने टोटल चार बड़े चम्मच घी इस्तेमाल किया है। अब जो है आंवले को डाल देंगे, जो हमने आंवला मैश करके रखा है उसको कढ़ाई में डाल देंगे और अच्छे से भूनेंगे। देखिए इसको भूनना बहुत ज़रूरी है। कई बार क्या होता है लोग बहुत कम इसको भूनते हैं और बहुत जल्दी जल्दी बनाकर chyawanprash तैयार कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि इसका जो पारंपरिक तरीका है chyawanprash बनाने का वो दो दिन का समय लगता है इसको पारंपरिक तरीके से बनाने के लिए। तो हम इतना तो नहीं कर सकते कि दो दिन के लिए इसको तैयार करें, इतनी मेहनत तो नहीं कर पाएंगे। लेकिन मैंने भी इसको जब बनाया है अपने घर पर तो पूरा मुझे एक दिन लगा है। इतनी मेहनत तो हम कर सकते हैं क्योंकि ये एक बार जब मैं बना रही हूँ तो ये पूरा जो है तीन महीने तक चलेगा आराम से, इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ तो एक दिन की मेहनत तो आराम से हम इसमें कर ही सकते हैं। लगभग मुझे लगे हैं इसे बनाने में आठ से दस घंटे, क्योंकि सारा प्रोसेस मैंने हाथ से किया है। जो आंवला मैंने चम्मच से मैश किया है, खजूर को भी मैंने हाथ से मैश किया है और इसी के साथ जो आंवला है और जो यहाँ पर चीज़ें हैं मैंने उन्हें काफ़ी ज़्यादा भुना है। तो सबसे पहले तो मैं आंवले को लगभग दस से पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही भून लूँगी। तो ये देखिए लगभग पंद्रह मिनट के लिए मैंने इसे भून लिया है। आप देख सकते हैं लोहे की कढ़ाई ने भी अपना कलर छोड़ना शुरू कर दिया है। अब इसमें हम खजूर को भी मिक्स कर देंगे और इसे फिर से लगभग 20 से 25 मिनट के लिए भूनेंगे। बढ़िया तरीके से मीडियम टू लो फ्लेम पर भूनना है। हाथ को आपके काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन इसके रिज़ल्ट भी बहुत अद्भुत होते हैं। तो ये देखिए मैंने इसे लगभग लगभग 25 से 30 मिनट भून लिया है और आप देख सकते हैं इसका कलर पूरी तरीके से चेंज होना शुरू हो गया है। इसी के बीच में इसे भूनते भूनते मैंने जो आंवले का पानी एक कप साइड में रखा था वो भी धीरे धीरे करके इसी में मिक्स कर दिया था। ये प्रोसेस मैंने इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि ये वीडियो और भी बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता। तो मैंने इसे 20 से 25 मिनट लगभग भून लिया।
और अब मैंने फिर से 15 से 20 मिनट के लिए भून लिया है दोबारा से और अब आप देख सकते हैं इसको कि काफ़ी मैशी हो गया है। हाथ से मैंने चम्मच से मैश किया है, वो आपको दिखाई दे रहा होगा क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें आपको अभी भी ऐसे ही दिखाई दे रही हैं, जैसे कि छिलका है खजूर का और साथ ही साथ कुछ पीसीज हैं आंवले के। और अभी हमें इसे और भूनना है, लेकिन उससे पहले हम इसमें मीठा ऐड कर देंगे। तो मीठे के लिए यहाँ पर मैं डाल रही हूँ गुड़। ये मैंने यहाँ पर लगभग लिया है 800 ग्राम गुड़, जिसे मैंने थोड़ा थोड़ा तोड़ लिया है। और मीठा मैं किस हिसाब से डाल रही हूँ कि आ, मैंने यहाँ पर दो किलो आंवले लिए हैं तो मैं कुछ शहद ऐड करूँगी, कुछ मैंने 300 ग्राम खजूर डाले हैं और 700 ग्राम मैं डाल रही हूँ गुड़। मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम जो है गुड़ के साथ मिलाकर इसको फिर से लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। तो ये देखिए लगभग 20 मिनट के लिए मैंने फिर से भून लिया है इसको और अब आप देख सकते हैं इसका कलर पूरी तरीके से चेंज हो गया है। सारा प्रोसेस आपने मीडियम टू लो फ्लेम पर ही करना है, फ्लेम को हाई नहीं करेंगे। और अब आप देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से मैश भी हो गई हैं, सिर्फ किशमिश रह गई है, लेकिन वो नहीं हो रही है मैश तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने डाला है सिर्फ हमें टेस्ट में अच्छी लगती है, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम कुछ और चीज़ें भी ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच भर के सौंठ। अगर आपको जो है यहाँ पर सौंठ नहीं डालनी है, अदरक डालना है, तो जब हमने आंवले को मैश किया है तो उस समय पर आप मिक्सी में अदरक को पीस सकते हैं अगर आपको अदरक डालना है। इसी के साथ जो मसाला हमने तैयार करके रखा था सूखा मसाला, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे इसी समय पर और लगभग 10 मिनट के लिए हम इसे फिर से भूनेंगे। तो 10 मिनट के लिए मैंने भून लिया है, 10 से 12 मिनट के लिए। और अब इसमें डालेंगे हम कुछ केसर के धागे। यहाँ पर मैं केसर डाल रही हूँ क्योंकि हम सर्दियों के लिए बना रहे हैं। गर्मियों के लिए अगर आप बनाते हैं तो आपको क्या डालना है मैं वीडियो के एंड में आपको बताऊँगी। अगर केसर नहीं है आपके पास तो कोई बात नहीं, आप स्किप कर सकते हैं। अच्छे से मिला देंगे इसको, बस एक मिनट के लिए भूनना है आप फिर से और गैस को फिर बंद कर देना है आपने। बढ़िया तरीके से भूनने के बाद मैंने गैस को कर दिया है बंद, लेकिन थोड़ी देर चलाती रहूँगी ताकि सारी चीज़ें जो है गर्म है कढ़ाई चिपके ना। और जब ये हल्का ठंडा हो जाए, यानी कि गुनगुने से थोड़ा सा ही भी बहुत ही गर्म हो, यानी कि आप मान सकते हैं गुनगुना सा ही हो, उस समय पर आपने डालना है एक बड़ा चम्मच इसमें शहद। मैं यहाँ पर देसी शहद डाल रही हूँ, ये मैंने गाँव से घर से मंगवाया है अपने। अगर आपको देसी शहद नहीं मिलता है तो आप इसमें मार्केट में मिलने वाला शहद बिल्कुल ना डालें, कि उसमें काफ़ी सारी चीनी ऐड की जाती है, वो आपको कोई फ़ायदा नहीं करेगा। तो अगर शहद नहीं है आपके पास प्योर तो आप इसमें नहीं डालें, गुड़ की मात्रा को ही आप इसमें थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। और साथ ही साथ इस बात का भी ध्यान रखें कि आप जो है इसको अच्छे से ठंडा होने के बाद, यानी कि गुनगुना ठंडा होने के बाद ही शहद को डालें, क्योंकि शहद को कभी भी पकाया नहीं जाता है आँच पर। और इसी स्टेज पर मैं डाल रही हूँ इसमें तुलसी सत, यानी कि तुलसी का रस। ये मेरे पास जो तुलसी का रस है ये पाँच तरह की तुलसी का रस है।
मार्केट में काफ़ी सारे ऐसे ब्रांड हैं जिनको आप आराम से देखकर अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो कि पांच तरह की तुलसी का रस एक ही बॉटल में आपको मिलता है। और अगर नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मली जो घर में तुलसी लगी होती है उसके एक कप पत्ते आप जो है आंवले के साथ, अगर आंवले को मिक्सी में पीसते हैं तो आंवले के साथ पीस सकते हैं, नहीं तो जो सूखा मसाला पीसा है उसके साथ पीस कर इसमें मिला सकते हैं। तो अगर आपके पास नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरे पास अभी है अवेलेबल। तो ये पांच तरह की तुलसी का रस है, मैं इसमें ये ऐड कर रही हूँ। कितना डालना है मैं भी आपको बताती हूँ। मैंने एक चम्मच ली है और लगभग दस बूंद के बराबर आपने इसमें डालना है तुलसी का रस। ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और साथ ही साथ पांच तुलसियों से मिलकर बना है, तो इसके और भी औषधीय गुण ज़्यादा हैं। तो मैं यहाँ पर इतना सा इसको ऐड कर रही हूँ और अच्छे से अब सारी चीज़ों को मिला दीजिए। तो ये देखिए हमारा chyawanprash बनकर तैयार हो गया है। ये इतना ज़्यादा अद्भुत है कि मैं आपको बता ही नहीं सकती। आप जब सर्दियों के तीन महीने नवंबर, दिसंबर, जनवरी जब आप इसे खाएंगे तो कोई भी बीमारी आपको नहीं होगी। ये देखिए कितना बढ़िया और लाजवाब हमारा ये chyawanprash बनकर तैयार हो गया है। आपने एक बात का और ध्यान रखना, इसे स्टोर करते समय पूरी तरीके से ठंडा हो जाए, उसके बाद आपने किसी कांच के जार में इसको भर कर रखना है। ये कई कई महीनों तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, आपको बहुत फ़ायदा करता है। अब इसे लेने का सही तरीका मैं आपको बता देती हूँ। बच्चों को आपने इसको नहीं देना है क्योंकि इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हमने ऐसी मिलाई हैं जो कि तासीर में काफ़ी गर्म है। अगर बच्चों को आप देना चाहते हैं तो पाँच साल से ऊपर के बच्चों को देंगे और वो भी एक चौथाई चम्मच, बस इससे ज़्यादा नहीं। इसे लेने का सही समय है सुबह का समय, जब आप अपने सुबह के जितने भी ब्रश वगैरह करना है इन सब चीज़ों से अपने काम से फ्री हो जाते हैं, उसके बाद आपने इसको खाना है। पहले दिन आप इसे सिर्फ आधा चम्मच खाएंगे, जीभ पर रखेंगे और धीरे-धीरे करके मुंह के सलाइवा के साथ इसे चबा कर खाएंगे, चूस कर खाएंगे, तो ही आपको ये ज़्यादा फ़ायदा करता है। इसे तुरंत गटक मत जाइएगा, नहीं तो ये आपको उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं करेगा, क्योंकि इसमें सारी औषधियाँ होती हैं और औषधियों का फ़र्क आपके शरीर पर तभी ज़्यादा पड़ता है जब आप मुंह के सलाइवा के साथ इसको खाते हैं। दूध के साथ आपने इसको नहीं लेना है, रात को नहीं लेना है। अगर इसके बेस्ट रिजल्ट आपको चाहिए तो आप इसे सुबह के समय में ही लेंगे और वो भी इसके लेने के एक घंटे के बाद तक आपको कुछ भी नहीं खाना है बिल्कुल भी। प्रेग्नेंट लेडीज़ जो होती हैं वो इसे नहीं लेंगी और जिन लोगों को शुगर की दिक्कत है, ज़्यादा बढ़ी हुई है, तो वो लोग अपने डॉक्टर की सलाह के साथ ही लें। जिन लेडीज़ को लिकोरिया की प्रॉब्लम है वो इसे नहीं लेंगी। जिन लोगों को नक्सीर की दिक्कत है यानी कि नाक से खून आने की दिक्कत है तो वो नहीं लेंगे, क्योंकि ऑलरेडी उनके शरीर में काफ़ी गर्मी है। जिन लोगों के शरीर में ज़्यादा गर्मी रहती है यानी कि पैरों से आग वगैरह निकलती है, तो ऐसे लोग इसे जो है डॉक्टर की सलाह के साथ ही लेंगे। और वैसे तो ये सबको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है, लेकिन इसे जो है सही मात्रा में लेना बहुत ज़रूरी है। तो आप इसे रोज़ाना सुबह के समय में सिर्फ एक से डेढ़ चम्मच तक ले सकते हैं, मैक्सिमम इससे ज़्यादा नहीं लेंगे एक बार में। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.